तो दोस्तो आज है 22 जुलाई 2022 और फाइनली कुछ मिंटो पहले आउट हो चुका है इंडिया का लार्जेस्ट इंडिविजुल कमपनी रिलाइंस इंडस्ट्री की क्वाटर वान की रेजल्ट अब चले फड़ा फड़ा हम देख लेते कि कमपनी का क्वाटर वान की रेजल्ट कैसा आया है तो यहाँ पे आपके सामने ओपन है क्वाटर वान की consolidated financial रेजल्ट तो सारे वियर्स को मैं request करूंगा कि वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखना बिना skip के तो सबसे पहले यहाँ मतब जुन 2021 का रेजल्ट अब यह तीनों क्वाटर को एक साथ हम compare करेंगे तो सबसे पहला आता है कमपनी का total income अब total income आता है revenue from operation और others income को add करके जो कि इस क्वाटर में कमपनी का total income हुआ है 2,25,360 करोर रुपे यानि 2,25,360 करोर रुपे जो कि last quarter मार्च quarter में यह नंबर था 2,14,344 करोर रुपे सीधी सी बात है कि quarter on quarter पे हमें काफी अच्छा जम देखने को मिला साथी साथ अगर हम last year के साथ compare करें तो June 21 पे company का total income आया था 1,48,591 करोर रुपे मतब year on year पे भी काफी अच्छा हमें जम देखने को मिला next हम बात करेंगे expenses जिस बैसे दोस्तो इस बार company का margin है उसके अंदर काफी ज़ादा हमें जम देखने को मिला वो है company का जो main business यानि crude oil का यानि oil refining का तो यहाँ पे आप देखें तो company का जो expenses है यहाँ पे आप देखें company का total expenses इस quarter में आया है एक लाख अठानबई हजार उनसाट करोर रुपए जो कि last quarter यानि quarter four में था एक लाख बिरानबई हजार अठातर करोर रुपए मतलब company का total income के अंदर जितना जम्प आया उससे काफी कम जम्प आया है total expenses के अंदर इसका मतलब company का margin है operation profit margin उसके अंदर आपको काफी अच्छा जम्प देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आप देखें last year पे company का total expenses का नंबर आया था एक लाख 31,284 करोर रुपए मतलब अगर हम बात कर year on year पे total income बनने के साथ साथ जो company का total expenses है उसका नंबर भी काफी बर चुका है अब चली एकदम सीधा नीचे चलेंगे नीचे चलके देखेंगे कि tax price सब कुछ बनने के बाद जो बचता है उसे हम profit for the period यानि net profit कहा जाता है तो net profit company का कितना आया तो यहा quarter 1 पे company का net profit आया है 19,443 करोर रुपीज 19,443 करोर रुपई जो कि last quarter March में company का total net profit आया था 18,021 करोर रुपई यानि अगर हम बात करे quarter on quarter basis पे approximately 8% के आसबस हमें जम देखने को मिला साथी साथ year on year पे बात करें तो सारे record तोड़ दिया दोस्तों last year पे company का net profit आया था June 21 पे 13, 18,806 करोर का इस बार वो jump को के almost 19,000 करोर के आसपस पहुँच चुका यानि year on year पे अगर हम बात करें दोस्तों 40% का jump देखने को मिला जो की net profit के अंदर जो की पहले से expected था भी इस बार company का result काफी दमदार आया क्योंकि उसकी पीचे main reason है quarter one के हमने देखा था crude oil का price एकदम आ इसके अंदर कैसा changes देखने को मिला यहाँ पर देख सकते हैं एक हो गया आपका basic यहाँ पर हो गया आपका diluted तो यहाँ आप देखें company का जो basic earning per share इस quarter में है 26.54 का diluted है 26.54 का जो कि last quarter में इसका number था 23.95 का basic and diluted दोनों ही same था और last year की अगर बात करें basics था 18.96 का और diluted था 18. 18.63 था मतलब company का total income साती साथ net profit बढ़ने के साथ company का earning per share है उसके अंदर भी काफी अच्छा खासा में जम देखने को मिला अब जैसे कि आपको मालूम है कि Reliance industry का business बहुत well diversified काफी बड़ा business है इस बैसे इसका अलग-अलग segment पे company का revenue generate करता है अब चली देख लेते हैं कि company करोर का revenue generate कि आप थोड़ा सा ध्यान से देखने है क्योंकि यहाँ पे पूरा funda आपको पता चलेगा कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा revenue company कमाया है तो यहाँ पे आप देख सेखते हो company oil to chemical यानि O2C business जहाँ से सबसे ज्यादा Reliance industry को revenue आता है उस particular segment पे company का revenue आया है एक लाग-एक यहाँ हुआ एन लास्ट एयर के साथ अगर हम compare करें आप देखी सकतो लास्ट एयर पे यही नंबर था अल्मोस्ट एक लाग-3215 करोर का यानि year on year basis पे काफी जवर्दस हमें जम देखने को मिला साथी सद अगर हम बात करें oil and gas इस particular field से भी काफी अच्छा हमें जम देखने को मिला साथी से अगर हम बात के retail sector मतब Relance Retail Venture Limited इस particular segment से और्मोस्ट 58,579 करोर का total revenue आया है जो की same to same quarter on quarter पे थोड़ा बहुत जम देखने को मिला बट year on year पे दोस्टो काफी अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिला particular retail segment से नेक्स्ट अगरम बात करें digital service जिसका अभी present जो चेयर में है मुकेश चमबानी जी की जो की बड़े बेटे अकाश चमबानी जी डिजिटल सर्विस और Reliance जीओ इस particular field से जो total company का revenue आया है बाकी others field से गरम बात करें तो यहाँ पे आप देखे quarter on quarter पे हमें others में तोड़ा drop देखने को मिला बट year on year बेसके में चम देखने को मिला तो यह हो गया आपका इंडिया का largest individual company यानि Reliance industry की quarter one का result मेरे हिसाब से result काफी दमदार आया काफी strong company का result आया और इसका पूरा पूरा impact दोस्तों आगे आने वाले कुछ यहाँ पे दिनों में trading session में आपको जरूर देखने को मिला तो सारे viewers से मैं request करूंगा आप भी अपना point of view definitely share कीजे comment box में कि आ आपका क्या opinion है इस result को लेकि आपको कैसा लगा आपको क्या लगदा है कि क्या इसका impact हमें देखने को में लेगा Monday जब बजार open होगा definitely दोस्तों आपका valuable opinion share करना comment box के अंदर तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे Reliance Industry की share क्योंप थोड़ा technical discussion करेंगे बार उसके पहले एक और important चीज़ बोलना चाहूंगा कि देखी बहुत लोग के पास trading करने के लिए investment करने के लिए demand account नहीं होते तो आप चाहे तो इंडिया का one of the largest जोकी brokerage companies के साथ open कर सकतो अप स्ट पर में तेजी देखने को मिला बहुत ही एक इंपॉर्टेंट लेबल यान धाई हजार की एकदम बॉर्डर लाइन के दोस्तों आज क्लोजिंग देखने को मिला ओवरल अगरम बात करें आज टोटल जो डे है उसके अंदर तो डिफेनिल आज अगरम देखा जाए दोस्तों अपने देखाऊगा शाहिद इसमें पावर सेक्टर याने रिनीवल सेक्टर कोई भी मेंशन नहीं था क्योंकि कंपणी अभी लगातार इन्वेस्ट कर रहा है तो वहां से कंपणी को कोई भी अभी रेविन्यू बगड़ा जेनरेट नहीं ओड़ा है बट आगे आने वले क कुछ कोटर में जैसे ही वहां पर देख सकतना कि कंपणी को लगाता है कॉंट्रेक्ट बगड़ा मिलेगा पर्टिकुलर रिनीवल फिल्ड्स है तब देखना उसका भी जो डेविन्यू है यहां पर जूर जाएगा तो जिस बैसे दोस्तों इन फ्यूचर के लिए मैं बोल जैसे कि आप आप देखें टोटल पचास लाक्यों पर शेयर ट्रेडिंग होया आज की दिन पर जिसके अंदर डेलिवरी उठा जाए चुगा ऑल्मोस्ट 47 परसिंट का आसपास यहां पर मेरा सिंपल से रणनीती रहेगा आपको अगर शेयर तो खोल्ड कीजिए तो वीडि लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको सिंपली यह चार चीज़ों को तयार रखना है आपका अधार कार्ड आपका पैन कार्ड एक कैंसल चेक और आपका सिगनेचर और आधे घंटे के अंदर आपका डीमेट आकाउंट बन जा कि ए infra एक divine कि भामख बन्याय गार इक st意思 में सिते हम कैंसल आपका सो हीज़ों कार्ड़ गल को जाञः आपका बनेचान है पहल जाएगा ह hand